Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Daily Focus News में। और यहाँ पर हम आपके लिए लाए हैं एक और बड़ी खबर। जी हाँ, रितेश पांडेय अपनी सुरों से सबके दिलों पे राज करने वाले रितेश पांडेय कल के दिन यानी कि अपने जन्मदिन के मौके पर उन्होंने अपनी प्रेमिका वैशाली पांडे से शादी रचा ली। जी हाँ, अभी कुछ दिन पहले ही उन्होंने चोरी छुपे सगाई की थी, जिसकी वजह से भोजपुरी इंडस्ट्री खुश भी थी, लेकिन उनके नहीं बुलाने की वजह से थोड़ी नाराज़ थी। लेकिन इसी बीच रितेश पांडेय बिना किसी को बताए, बिना भोजपुरी इंडस्ट्री को भी बताए, बिना अपने दोस्तों को बताए वैशाली पांडे से शादी भी कर ली। तो सोचिए, सगाई पर उन्होंने किसी को नहीं बुलाया, शादी पर भी नहीं बुलाया, तो उनके दोस्त लोग जाहिर सी बात है थोड़े बहुत नाराज़ तो होंगे ही। और उनकी नाराज़गी कैसे जाएगी ये तो रितेश पांडेय खुद बताए कि वो एक बहुत बड़ा धमाका करेंगे, बहुत बड़ी पार्टी करेंगे। जी हाँ, जिसकी वजह से उनके दोस्त जितने सारे हैं उन सभी को इनवाइट करेंगे। उसी की वजह से उनके सारे दोस्तों की नाराज़गी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इसी बीच रितेश पांडेय के वैसे भी बहुत सारे फैंस हैं, तो एक फैंस ने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक पोस्ट डाला है। उन्होंने कहा है, शादी ब्याह में हिजड़ों का आना शुभ माना जाता है, हिजड़ों का नाच ज़्यादा ज़रूरी होता है, लेकिन रितेश भैया की शादी में कोई हिजड़ा डांस करने नहीं आया। और यहाँ तक उन्होंने ये भी कहा है कि शादी ब्याह में बंदरियों का आना भी ज़रूरी होता है। अब उन्होंने किसको टारगेट करके ये कहा है, ज़रा आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उन लोगों का नाम ज़रूर बताइए। और ये भी बताइए कि रितेश पांडेय के फैंस उनके किस धमाके से खुश होने वाले हैं, क्योंकि हर कोई नाराज़ है। तो चलिए फटाफट से नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उनको आशीर्वाद दीजिए और शादी की ढेर सारी शुभकामनाएं दीजिए। और कैसी लग रही है उनकी जोड़ी ये भी बताइए।